हेलो दोस्तों, Jagran Josh के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या है आईएनएक्स मीडिया केस और पी चिदंबरम जो पूर्व वित्त मंत्री थे उन पर क्या आरोप हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि क्या है आईएनएक्स मीडिया केस। तो आईएनएक्स मीडिया केस साल 2007 में आईएनएक्स मीडिया को मिले पैसों के लिए विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड यानी कि एफआईपीबी से मंजूरी मिलने से जुड़ा हुआ है। इसमें 305 करोड़ रुपए के इस हाई प्रोफाइल घोटाले में पूर्व वित्त मंत्री जो कि पी चिदंबरम हैं उनका भी नाम शामिल है। सीबीआई और ईडी केस में जांच कर रही है कि किस तरह से पी चिदंबरम के बेटे कार्तिक चिदंबरम को 2007 में विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड से आईएनएक्स मीडिया के लिए मंजूरी मिल गई थी, जबकि उस वक्त यानी कि पी चिदंबरम वो खुद उनके पिता थे। साथ ही सीबीआई और ईडी की जांच में ये पता चला है कि विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड से मंजूरी दिलाने के लिए आईएनएक्स मीडिया के निदेशक पीटर मुखर्जी और इंद्राणी मुखर्जी ने पी चिदंबरम से मुलाकात भी की थी, जिससे विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड से मंजूरी में कोई देरी ना हो। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि पी चिदंबरम पर आरोप क्या लग रहे हैं। वित्त मंत्री के रूप में उनके कार्यकाल के दौरान विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड यानी कि एफआईपीबी ने दो उपक्रमों को मंजूरी दी थी। अब आईएनएक्स मीडिया के मामले में सीबीआई ने 15 मई 2017 को प्राथमिकी दर्ज की थी। इसमें आरोप लगाया गया था कि चिदंबरम के कार्यकाल के दौरान 2007 में 305 करोड़ रुपए की विदेशी धनराशि प्राप्त करने के लिए मीडिया समूह को दी गई एफआईपीबी मंजूरी में अनियमितताएं हुई थीं। इसके बाद ईडी ने पिछले साल इस संबंध में मनी लॉन्ड्रिंग का मामला चिदंबरम के खिलाफ दर्ज किया था। दोस्तों आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा कि इस पर इस जो आईएनएक्स मीडिया का केस है वो क्या है और पी चिदंबरम पर क्या आरोप लगे हुए हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यूं ही देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।